नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियोजन नीति पर निर्णय में देरी से छात्रों में बढ़ता जा रहा आक्रोश। Jharkhand में नियोजन नीति को लेकर अड़चनें कम होती नहीं दिख रही है। वर्तमान में यह चर्चा है कि राज्य सरकार वर्ष 2016 वाले नियोजन नीति के प्रस्ताव को स्वीकृति दे सकती है। जिस प्रकार से पिछले दिनों मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ऑडियो कॉल सर्वे कराया, जिसमें करीब लाखों विद्यार्थियों से राय ली गई, वो कौन सा नियोजन नीति चाहते हैं। नियोजन नीति को लेकर छात्र नेता मनोज यादव बताते हैं कि जिस प्रकार से सरकार नियोजन नीति पर निर्णय नहीं ले पा रही, इससे छात्रों में आक्रोश बढ़ता जा रहा है। छात्रों का उम्र बीत जा रहा है और उन्हें सिर्फ झुनझुना दिखाकर सरकार हमें ठग रही है। उन्होंने राज्य सरकार को सुझाव देते हुए कहा है कि राज्य सरकार हर बार यही कहती है कि हम नई नियोजन नीति लाएंगे, लेकिन सवाल यह उठता है कि नियोजन नीति को रद्द क्यों किया गया। छात्र नेता मनोज यादव ने कहा है कि सरकार को उनकी तरफ से यही सुझाव है कि अगर सरकार को नियोजन नीति लाना है तो उसमें सिर्फ उन्हीं मुद्दों पर विचार किया जाए जिन मुद्दों के कारण नियोजन नीति रद्द हुई थी। Jharkhand में खुलेंगे बंद हो चुके 4000 से अधिक स्कूल। Jharkhand में सत्र 2016-17 और उसके बाद विलय किए गए चार हज़ार छियानवे स्कूलों को राज्य सरकार फिर से खोलेगी। इसके लिए सभी जिलों से एक महीने में रिपोर्ट मांगी गई है। रिपोर्ट के आधार पर जून से शुरू होने वाले नए शैक्षणिक सत्र 2023-24 से इन स्कूलों को दुरुस्त कराकर खोला जा सकेगा। बता दें, Jharkhand शिक्षा परियोजना की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने सभी उपायुक्तों को एक महीने में रिपोर्ट देने का निर्देश दिया है। Jharkhand के चार हज़ार छियानवे स्कूलों को दूसरे स्कूलों में विलय कर दिया गया था। इन स्कूलों को एक किलोमीटर के दायरे में एक प्राथमिक विद्यालय के स्थान पर एक से अधिक स्कूल के रहने या एक परिसर में एक से अधिक स्कूल संचालित होने के कारण प्रशासनिक व भौगोलिक रूप से मर्ज कर दिया गया था। उसी तरह ऐसे मध्य विद्यालय जो निर्धारित तीन किलोमीटर की परिधि में से एक से अधिक स्कूल रहने व छात्र संख्या जिन स्कूलों में नगण्य थी, वैसे पाँच सौ सत्ताईस स्कूलों को अवक्रमित कर प्राथमिक विद्यालय बना दिया गया था। Jharkhand विधानसभा बजट सत्र 2023 का काउंटडाउन शुरू। वित्तीय वर्ष 2022-23 की तरह वित्तीय वर्ष 2023-24 का बजट भी 3 मार्च को ही सदन पटल पर रखा जाएगा। 2022 का बजट सत्र भी 17 दिन का था, वर्तमान सत्र भी 17 दिन का ही है। ऐसा पहली बार होगा जब बतौर वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव चौथी बार बजट पेश करेंगे। इससे पहले लगातार पाँच बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड पूर्व सीएम सह वित्त मंत्री रघुवर दास के नाम था।
अब सवाल है कि पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में आने वाले बजट में क्या खास होगा, इसका खुलासा तो तीन मार्च को ही होगा, लेकिन जानकारों का माने तो सरकार लोक लुभावने मुद्दों पर ज़्यादा फोकस करेगी। जानकार कहते हैं कि पिछले साल सीएम से जुड़े ऑफिस ऑफिस ऑफ प्रॉफिट और ईडी की कार्रवाई के बाद यहाँ की राजनीति में कड़वापन का लेप चढ़ा है। सरकार जनता के विश्वास पर खरा उतरने की कोशिश में नियोजन, स्थानीयता, आरक्षण, ओपीएस समेत कई बड़े फैसले ले चुकी है। जी ट्वेंटी होली को लेकर Ranchi पुलिस अलर्ट। राजधानी में होने वाली जी ट्वेंटी देशों की बैठक के अलावा होली और सब ए बारात जैसे पर्व त्यौहार को लेकर Ranchi पुलिस पूरी तरह अलर्ट मोड में आ गई है। शनिवार को Ranchi एसएसपी ने सुरक्षा व्यवस्था को लेकर जिले के सभी डीएसपी और थानेदार के साथ बैठक की। इस बैठक में जी ट्वेंटी, होली और सब ए बारात की सुरक्षा को लेकर आवश्यक निर्देश जारी किए गए। बता दें, जी ट्वेंटी देशों की बैठक को लेकर Ranchi पुलिस पूरी तरह से सतर्क हो चुकी है। देश विदेश से आने वाले मेहमानों के स्वागत और सुरक्षा को लेकर तैयारियां अंतिम चरण में है। एक मार्च से लेकर चार मार्च तक राजधानी की सुरक्षा हर तरह से चाक चौबंद रहेगी। निजी हाथों में जा सकती है शराब की बिक्री। आगामी वित्तीय वर्ष 2023-24 में शराब की बिक्री एक बार फिर निजी हाथों में जा सकती है। इसका मुख्य कारण शराब के शौकीनों को वर्तमान वित्तीय वर्ष में हुई परेशानियों व राजस्व की कमी है। बता दें, वर्तमान वित्तीय वर्ष 2022-23 में 2200 करोड़ के राजस्व लक्ष्य का पीछा करते हुए विभाग ने अब तक केवल 1609 करोड़ राजस्व हासिल किया है। चालू वित्तीय वर्ष के समापन में केवल एक महीने ही बचा है। ऐसी स्थिति में आगामी वित्तीय वर्ष में व्यवस्था सुचारू व बढ़िया तरीके से चल सके, इसके लिए आयुक्त उत्पाद कर्ण सत्यार्थी ने सभी जिलों के उपायुक्तों को पत्र लिखकर आगामी वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए उत्पाद लाइसेंस के बंदोबस्ती का प्रस्ताव भेजने को कहा। जल्द ही प्रस्ताव आने के बाद बंदोबस्ती की प्रक्रिया भी जल्द होगी। अनुबंध पारा मेडिकल कर्मियों की हड़ताल खत्म। राज्य में पारा मेडिकल कर्मियों की होने वाली अस्थायी नियुक्ति में 50 फीसद पद सीमित परीक्षा से भरे जाएंगे। इस सीमित परीक्षा में अनुबंध पारा मेडिकल कर्मी शामिल होंगे। यह सीमित परीक्षा Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग या किसी स्वतंत्र एजेंसी के माध्यम से आयोजित की जाएगी। वहीं शेष 50 प्रतिशत पद पर सीधी नियुक्ति होगी, जिसकी परीक्षा में भी अनुबंध कर्मी अपनी योग्यता के अनुसार शामिल हो सकेंगे। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के साथ अनुबंध पैरामेडिकल कर्मियों के साथ हुई वार्ता में इस पर विचार करने का आश्वासन दिया गया। वार्ता में लिए गए निर्णय के आलोक में हड़ताल तत्काल प्रभाव से समाप्त करने का भी निर्णय लिया गया है। Jharkhand के 32 लाख किसानों को नहीं मिली सूखा राहत की राशि। बीते खरीफ के मौसम में राज्य के 226 प्रखंडों में सूखा पड़ा था। इस कारण किसानों की फसल नुकसान हुआ। Jharkhand की मुख्य फसल धान नहीं लग पाया, जिसके बाद राज्य सरकार ने किसानों को सूखा राहत देने की घोषणा की।
बता दें, किसानों को सूखा राहत योजना के तहत आवेदन करने को कहा। अब तक बत्तीस लाख पचास हजार से अधिक किसानों ने सूखा राहत के लिए आवेदन दिया है। इनको सूखा राहत का इंतजार है। इनमें से करीब तेरह लाख किसानों को राज्य सरकार ने अपने स्तर से पैंतीस पैंतीस सौ रुपये सूखा राहत सहयोग के रूप में दिया। किसानों को सूखा राहत देने के लिए केंद्र सरकार से करीब पंचानवे सौ करोड़ रुपए की मांग की है। इस मांग के एवज में भारत सरकार की एक उच्च स्तरीय टीम ने राज्य के कई जिलों का दौरा भी दिसंबर माह में कर लिया है। भाकपा माओवादी के छह हार्डकोर नक्सली गिरफ्तार। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम पुलिस को माओवादी के खिलाफ सर्च अभियान में बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने इस मामले में छह हार्डकोर नक्सली को गिरफ्तार कर लिया है। इसमें बोझ हेम्ब्रम उर्फ किशुन हेम्ब्रम, डुबराज हेम्ब्रम उर्फ डुबराज, तुरी देवगम, पाल सिंह हेम्ब्रम, दामू कोड़ा उर्फ जुड़ू कोड़ा व बीर सिंह उर्फ छोटा कोड़ा शामिल हैं। इनके पास से डेटोनेटर व जिलेटिन बरामद किया गया। बता दें, नक्सलियों की गिरफ्तारी के बाद पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने शनिवार की शाम अपने कार्यालय कक्ष में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यह जानकारी दी है। Jharkhand में तीन लोगों को फांसी, अदालत ने सुनाया फैसला। Jharkhand के देवघर की अदालत ने शनिवार को फांसी की सजा सुनाई है। नाबालिग की दुष्कर्म के बाद बेरहमी से हत्या मामले में कोर्ट में सुनवाई हुई। इसके बाद अदालत ने तीनों आरोपियों को दोषी करार दिया और फांसी की सजा सुनाई है। बता दें, ये मामला 2020 का है। एडीजे तीन सह पॉक्सो स्पेशल कोर्ट की जज गरिमा मिश्रा ने तीन दोषियों को फांसी की सजा सुनाई है, जिसमें फांसी की सजा सुनाई गई। इसमें विष्णु यादव, रीतलाल यादव और भवेश यादव शामिल हैं। ये तीनों देवघर जिले के ही हैं। सीबीएसई ने लॉन्च किया रीडिंग ऐप। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई ने विद्यार्थियों में पुस्तक पढ़ने की रुचि बढ़ाने के उद्देश्य से सीबीएसई रीडिंग ऐप लॉन्च किया है। इस ऐप के जरिए ऑनलाइन किताबें पढ़ी जा सकेगी। ऐप को गूगल प्ले स्टोर और एप्पल स्टोर से डाउनलोड किया जा सकता है। सीबीएसई रीडिंग ऐप से कक्षा नर्सरी से आठवीं तक के स्टूडेंट किताबों को टेक्स्ट, ऑडियो और वीडियो के जरिए ऑनलाइन पढ़ सकेंगे।